आपको यहाँ पे बुल्सआई प्लानर का यूज करके सिलेबस कंप्लीशन एंड रिवीजन का प्लान करना, आपको खुद की प्लानिंग का झंझट खत्म करने के लिए आरबीसी बनाया हुआ है। एंड बच्चों ये जो बुल्सआई मेंटरशिप प्रोग्राम है इसमें हर बच्चे को एक पर्सनल मेंटर मिलेगा। तो उसके लिए बच्चों एक बहुत ही अमेजिंग फैसिलिटी आपको आरबीसी में मिलेगी, वो है थाउजेंड प्लस कॉन्सेप्ट वीडियोस। बच्चों jee main 2024 में 95 डेज बाकी हैं, लेकिन आप सभी जानते हैं लास्ट के 10 टू 15 डेज में हम प्राइमरीली रिवीजन पे फोकस करते हैं और कोई नया टॉपिक उस समय बिल्कुल नहीं उठा सकते। तो यानी अभी हमारे पास प्रैक्टिकली बचे हैं 80 डेज, लेकिन 80 डेज में सर करें तो क्या-क्या करें? रिवीजन भी करना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग भी करना है, इवन थ्योरी भी कवर करनी है और मॉक टेस्ट तो देना ही है, प्लस उनको एनालाइज भी करना है। ये सारी प्रॉब्लम्स मैं एक साथ कैसे करूं, कैसे मैनेज करूं? प्लान बनाता हूं पर वो प्लान मैं फॉलो नहीं कर पाता हूं सर, इस कारण बहुत स्ट्रेस बढ़ रहा है, प्रोक्रेस्टिनेशन हो रही है और बहुत टेंशन बढ़ रही है। तो बच्चों आप सभी के लिए आज का वीडियो ना रामबाण है, वन स्टॉप सोल्यूशन है। आपकी इन सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आप सभी को मैं आज देने वाला हूं, तो बहुत बहुत मजा आने वाला है। प्लस आज जो आरबीसी बैच है, that is rank boosting course जो बैच है बच्चों, वो भी इसी वीडियो में लॉन्च होने वाला है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। देखिए हमें सीधा जानना है कि करना क्या है, कैसे होगा। तो देखो सीधी बात है, आप सभी जानते हो कि यार प्रैक्टिस से ही होगा। प्रैक्टिस रिवीजन करोगे, जितनी फोकस्ड प्रैक्टिस करोगे, यानी हाई क्वालिटी स्टडी मटेरियल से जब क्वेश्चंस करोगे तो काम बनेगा, जिसमें ऑब्वियसली पीवाईक्यूज तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पर उसके अलावा हाईली रेलेवेंट क्वेश्चंस भी करोगे तो काम बन जाएगा। और थ्योरी को बहुत ही स्मार्टली भी हमें कवर करना होगा। तो आइए देखते हैं प्लानिंग कैसे करनी है। देखिए बच्चों फंडा कुछ ऐसा है, ये पिक्चर आपको बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। तीन तरह के चैप्टर्स होते हैं हमारे पास, टोटल अराउंड 100 चैप्टर्स हैं। अगर तीनों सब्जेक्ट्स की बात हम करें तो कुछ चैप्टर्स आपके स्ट्रांग होंगे, कुछ चैप्टर्स आपके मॉडरेट कैटेगरी में होंगे, कुछ चैप्टर्स आपके वीक कैटेगरी में होंगे। सबसे पहले अपने को समझना है कि स्ट्रांग किसको बोला जाएगा। तो बच्चों स्ट्रांग चैप्टर्स वो कहलाएंगे जिनके क्वेश्चंस आप लगभग सारे के सारे पीवाईक्यू विदाउट एनी सॉल्यूशन देखे कर पाते हो। मॉडरेट चैप्टर्स वो कहलाएंगे जिनके लगभग 50 टू 60% पीवाईक्यू आपसे बन जाते हैं। और वीक चैप्टर्स वो हैं जिनके लगभग 10 टू 20% पीवाईक्यू ही आपसे सॉल्व हो पाते हैं या आपने वो चैप्टर्स अब तक किए ही नहीं हैं। बात समझ में आई? अब बात यह है ये हमें कैसे पता लगेगा। तो इसमें आपका काम आसान करने के लिए बच्चों हमने बनाया है एक बुल्सआई स्वोट एनालिसिस टूल। ये आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को बता देगा और इसकी हेल्प से आप कैटेगराइज करेंगे कि कौन-कौन से चैप्टर आपके स्ट्रांग है, मॉडरेट है, कौन से चैप्टर वीक है। ये टूल आपको सभी को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा और आप वहां पे टिक कर सकते हो अपने चैप्टर्स को और बहुत इजीली इस टूल की हेल्प से you can identify your strength and weaknesses.
Now the point is, ये टूल आपको मिलेगा कहां पे? तो बच्चों ये जो टूल है ये हमने हमारी टेलीग्राम कम्युनिटी में डाल दिया है, वहां से आप इसको प्रिंट करिए और इसका यूज करना है। अब इसके बाद आप सभी को ये तो पता लग गया कि यार ये चैप्टर स्ट्रांग है, ये मॉडरेट है, वीक है। अब क्या करें? तो बच्चों एक मैं अंदाजा आपको देता हूं कि मान लीजिए आपके 30 चैप्टर स्ट्रांग है, 30 चैप्टर फॉर एग्जांपल मॉडरेट है, 30 चैप्टर्स आपके वीक है, तो आपके जो ओवरऑल मार्क्स में मेजर कंट्रीब्यूशन होगा नेचुरली वो किन चैप्टर्स का होगा? खुद सोचिए, थिंक अबाउट it. Naturally वो किसका होगा? जिन चैप्टर्स में स्ट्रांग होगा और जो चैप्टर्स आपके मॉडरेट होंगे। तो लगभग आपके 70 टू 80% मार्क्स आएंगे स्ट्रॉन्ग चैप्टर से और 20% करीब आएंगे आपके मॉडरेट चैप्टर से। यानी आप जान रहे हो कि आपका मैक्सिमम स्कोर जो आता है वो किससे आता है? स्ट्रॉन्ग चैप्टर से आता है। तो अभी से लेके 80 डेज में हमारा गोल क्या होना चाहिए? नेचुरली हमारा गोल होना चाहिए कि हम मैक्सिमम चैप्टर्स को बच्चों स्ट्रॉन्ग कैटेगरी में लेकर आए। अब वो कैसे होगा? तो उसके लिए हमें रिवीजन प्लान भी करनी है, सिलेबस कंप्लीशन प्लान भी करना है। कैसे होगा? बिल्कुल होगा, वही तो आपको बताने वाला हूं। तो प्लानिंग अभी हम डिस्कस करेंगे। अगला step after identifying these three type of chapters, अब हमें सिलेबस को प्रायोरिटाइज करना है कि कौन से चैप्टर मुझे पहले करने हैं। अब अच्छी चीज ये है कि ऑनलाइन स्टडीज की हेल्प से आपको बहुत सारे चैप्टर्स का कंटेंट पहले ही मिल जाता है। अगर हाई वेटेज चैप्टर्स जैसे कि सेमीकंडक्टर हो गया, जैसे कि स्टैटिस्टिक्स हो गया, कई सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो जिनकी वेटेज बहुत हाई है, लेकिन वो चैप्टर्स रिलेटिवली छोटे भी हैं और आसान भी है, तो उनको हमें सबसे पहले कर लेना चाहिए ना, ताकि हमारा टाइम बच जाए। तो यानी अब हमें सिलेबस को प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। अब सिलेबस का प्रायोरिटाइजेशन जो टीचर्स बताते हैं उसके अलावा हमें खुद का भी तो देखना पड़ेगा। अब जैसे मान लीजिए कोई चैप्टर जिसकी वेटेज तो हाई है लेकिन हमारा वो बहुत ही कमजोर है या हमने अब तक नहीं किया, तो हमारे लिए ज्यादा स्मार्ट क्या रहेगा? उस वीक चैप्टर पे पूरी जान लगाना या पहले हमें मॉडरेट को स्ट्रांग में करना चाहिए? नेचुरली हमें मॉडरेट को पहले स्ट्रांग में करना चाहिए। कॉन्फिडेंस हमारा उसी से पड़ेगा। जितने ज्यादा हमारे चैप्टर स्ट्रांग होते जाएंगे ना बच्चों, उतना हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। And the key is the confidence, the greater the confidence उतना ही अच्छा रिजल्ट आपका बच्चों आएगा। तो बात आपको समझ में आ रही है? तो अब सिलेबस को प्रायोरिटाइज करने के लिए you have to use bullseye planner. Bullseye planner में बच्चों तीन कैटेगरी के स्टूडेंट्स की बात कर रखी है। कैटेगरी ए वन वो है जिनको सारा ही सिलेबस करना है, तो उनमें तो कोई प्रायोरिटाइजेशन की दिक्कत ही नहीं, उनको तो सभी करना है, उनकी तो दिक्कत ही खत्म है। अब बचा ए टू और ए थ्री। मैं जानता हूं ज्यादातर स्टूडेंट्स ए टू और ए थ्री कैटेगरी में है। जो ए टू कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं इनको 70 टू 80% सिलेबस ही करना है, और जो ए थ्री कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं इनको जस्ट कट ऑफ क्लियर हो जाए तो काम हो जाए, है ना, ऐसे बच्चे भी होते हैं। तो ये जो बच्चे हैं इनको 50 टू 60% सिलेबस करना है। तो इसके हिसाब से हमने वेटेज के हिसाब से चैप्टर डिफाइन कर दिए हैं और ये आपको स्क्रीन पे दिख भी रहे होंगे। अगेन ये जो पर्टिकुलर बुल्सआई प्लानर है ये भी हमने जो इसके मस्ट do chapters हैं ये हमने टेलीग्राम चैनल पे डाल दिए, तो वहां से आप इनको यूज कर सकते हो। तो अब आपको दो चीजों को कंबाइन करना है, आपकी जो खुद की स्ट्रेंथ्स है उसको देखते हुए आपको देखना है। क्या देखना है बच्चों? आपको यहाँ पे बुल्सआई प्लानर का यूज करके सिलेबस कंप्लीशन एंड रिवीजन का प्लान करना है, और वो भी मैं आपको प्लानिंग दिखाऊंगा कैसे करना है। अब आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि स्ट्रॉन्ग में आपको क्या करना है, मॉडरेट में क्या करना है, वीक में क्या करना है, सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है।
अब आपने दो काम तो कर लिए जो सबसे जरूरी थे, ये आज ही कर लेना, ठीक है। Now the next important thing कि ये सब होगा कैसे। ये दो काम हमने कर लिया, हमने स्ट्रेंथ वीकनेस पता लग गई है हमें, और जो सेकंड पार्ट है हाई वेटेज भी हमें पता लग गया है। अब हम करें तो करें क्या? अब ये जो बहुत हाई एनर्जी है ये कैसे रहेगी आपकी? तो ये बहुत हाई एनर्जी आपकी तभी रहेगी बच्चों। सबसे दो इंपॉर्टेंट बात, नो फैप। नो फैप क्या है? यानी ब्रह्मचर्य का पालन। ये सभी बच्चे जानते हैं मैं क्या कहना चाहता हूं, ये आपको फॉलो करना है, बेटर रहेगा आप सभी के लिए। You will feel much more physical and mental strength, बहुत जरूरी है ये करना है, ठीक है। अलॉन्ग विद that आप सभी फोन जो है बच्चों, ये डिस्ट्रैक्शन सबसे बड़ा आप सभी जानते हो, ठीक है। तो फोन को तभी यूज करें जब स्टडी कर रहे हो, उस समय के लिए यूज करें, उसको दूर रखें, अपने आसपास फोन को कभी मत रखें, कभी भी मत रखें। ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एनर्जी आपकी सारी की सारी ये फोन और ये सब जो थॉट्स हैं ये सब ले जाएंगे। उसके अलावा पॉजिटिव थॉट्स आइडेंटिफाई करें अपने दिन में कि कहां कहां आपको पॉजिटिव थॉट्स आते हैं और कहां कहां किस वजह से नेगेटिव थॉट आती हैं। ऐसी कोई भी चीज जो आपको इस समय कमजोर बना रही है फिजिकली या मेंटली, स्वामी विवेकानंद ने बात बोली थी, anything which makes you physically and mentally weak, reject it as a poison. Yes बच्चों, तो इस बेसिस पे उसमें एक्सरसाइज, मंत्रा, नाम जप, प्रेइंग बहुत हेल्प करती है आपके थॉट्स को, आपकी वाइब्रेशंस को हाई करने में, तभी आप अप्लाई कर पाओगे। तो ये आपको डेली प्रैक्टिसेस करनी है बच्चों। अब बात आती है भाई प्रैक्टिकल प्लान क्या होगा। तो देखो इसमें अब आपके लिए जो हम आरबीसी लेकर आ रहे हैं उसके साथ मैं आपको प्लानिंग बता रहा हूं, लेकिन जो बच्चे आरबीसी के अलावा कहीं और पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये प्लानिंग पूरी कामयाब हो जाएगी। तो ये जो प्लान है इसके हिसाब से बच्चों आरबीसी के अंदर हम टोटल जो बचा हुआ समय है इसमें दस हजार से भी ज्यादा क्वेश्चंस कर सकते हैं, राइट, अगर आप जो प्लान है उसको फॉलो करते हो तो। और खुद ही सोचो अगर अभी से लेके jee main तक आप टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे तो बात बन जाएगी, आपका स्कोर पक्का बढ़ेगा। जो मैं कह रहा हूं स्कोर बहुत अमेजिंगली बढ़ने वाला है, राइट। तो यहां पे बात यह है कि इसमें पूरा सिलेबस रिवीजन भी हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगी। आरबीसी के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं भाई। ATP star is very well known for his crash courses. We are the inventor of crash course. जो देश का पहला jee main का क्रैश कोर्स था, online crash course, that was RBC only. RBC का फुल फॉर्म है रैंक बूस्टिंग कोर्स। अब आप समझ रहे हो कि सबसे पहले बनाया था तो हमने बहुत ही unique teaching methodology and content बनाया है जो क्रैश कोर्स का स्पेसिफिक है। तो इसका बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स है, as you can see on the screen as well कि बहुत amazing and well proven results आए हैं। हजारों बच्चे आज टॉप आईआईटीज एंड एनआईटीज में हैं जो आरबीसी से पढ़े हुए थे, राइट। तो इसकी मेथडोलॉजी बहुत ही अमेजिंग बनी हुई है और इस समय आपको खुद की प्लानिंग का झंझट खत्म करने के लिए आरबीसी बनाया हुआ है। तो अब हम प्लानिंग की बात करने वाले हैं कि भाई प्लानिंग में करना क्या है। तो इसमें दो प्लान बता रखे हैं आपको। पहला है प्लान ए। प्लान ए ऐसा है जिसमें आप किसी भी कोचिंग में पढ़ रहे हैं उसके साथ अगर आप आरबीसी आपने एनरोल कर लिया तो आरबीसी को कैसे यूज करेंगे और उसकी हेल्प से कैसे आपका प्लान वर्क करेगा। इसका हमने सिक्स आवर्स का प्लान किया है कि बाकी टाइम आप कोचिंग में दें, उसका काम करें, सिक्स आवर्स आप हमें दे दीजिए, आरबीसी में दे दीजिए। There is a plan B जिसमें पूर्ण रूप से आरबीसी में इन्वॉल्व हैं, पूरा उसी पे डिपेंडेंट है और उसी से काम कर रहे हैं। अब सिक्स आवर्स में आपको क्या क्या करना है and how RBC will help you, वो मैं इसके अंदर बताने वाला हूँ। तो इसमें पूरी डिटेल प्लानिंग है। देखिए बच्चों, जैसे कि मैंने बताया कि जो चैप्टर स्ट्रांग है, जो चैप्टर मॉडरेट है और जो चैप्टर वीक है, जो स्ट्रांग है उसके अंदर आपको simply revision and problem solving करना है। जो मॉडरेट है बच्चों, उसमें आपको रिवीजन प्रॉब्लम सॉल्विंग तो करना ही है, लेकिन जहां जहां आप स्टक होते हो उस प्रॉब्लम को कवर करने के लिए आपको क्या करना है, थ्योरी भी इंप्रूव करनी है। यानी कोई स्पेसिफिक पार्ट मान लो आपको नहीं आता है, जैसे कि एसिडिक स्ट्रेंथ में दिक्कत है, बेसिक स्ट्रेंथ में दिक्कत है, मान लो एल्डोल कंडेंसेशन नहीं आता या मार्कोनिक ऑफ एडिशन नहीं आता, तो उस पार्ट को, उसी पार्ट को ठीक करना है, पूरे चैप्टर को नहीं पढ़ना। और जो वीक है बच्चों, उस वीक में तो आपको थ्योरी भी कवर करनी पड़ेगी, आपको पीवाईक्यू भी करने पड़ेंगे, उसमें एफर्ट ज्यादा लगेंगे। अब आरबीसी में ऐसा क्या-क्या सोल्यूशन मिलेगा, क्या टाइम टेबल है, सब कुछ मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूं। बच्चों सबसे पहली बात, आरबीसी में आपको फुल सिलेबस कंटेंट एक साथ ही मिल जाने वाला है। पूरे सिलेबस का कंटेंट वन गो में मिल जाएगा। इससे फायदा क्या होगा कि जो भी चैप्टर्स आपको पहले करने हैं आप उसको पहले भी कवर कर सकते हो, ठीक है। तो उसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और प्लस उसके अलावा बुल्सआई प्रॉब्लम सॉल्विंग प्लस बहुत कुछ मिलने वाला है। अब देखिए इसमें आपको क्या-क्या करना है। पहली चीज, आपको डेली मिलेगा सीपीपी। यहाँ पे टीचिंग मेथडोलॉजी में हम लोग यूज करते हैं बच्चों सीपीपी। इसका सैंपल हमने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। CPP stands for classroom practice problem. तो यहाँ पे आपको क्लास के अंदर सीपीपी कराई जाएगी, तो सीपीपी की हेल्प से रिवीजन कराई जाएगी। यानी की कॉन्सेप्ट जो होते हैं, आप जानते हो कि JEE Main में काफी सारे कॉन्सेप्ट्स ऐसे होते हैं जो रिपीट होते हैं और जो काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं। तो पहले सिलेबस का रिवीजन, की कॉन्सेप्ट्स का रिवीजन कराया जाता है एंड बच्चों उनके रिवीजन के साथ जो मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स हैं वो सीपीपी के थ्रू कराई जाती है। तो ये सीपीपी बहुत ही अमेजिंग है। एवरीडे आपको तीन लेक्चर्स जो हैं आरबीसी के, एक फिजिक्स का, एक केमिस्ट्री का, एक मैथमेटिक्स का देखना है। ये आपका डेली प्लान है, ठीक है। इस लेक्चर्स के साथ साथ अराउंड 50 क्वेश्चंस पर डे तो आप कर ही लोगे। यानी अगर आप किसी कोचिंग के साथ साथ भी आरबीसी को फॉलो करना चाहते हैं तो अराउंड 5000 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आप आरबीसी के साथ सॉल्व कर जाओगे। तो डेली आपने तीन तो लेक्चर देखे, तीन लेक्चर के साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व किए, राइट। अब यहाँ पे आपके ओवरऑल सिक्स आवर्स चले जाएंगे। इसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको पर सब्जेक्ट अराउंड 90 आवर्स मिलने वाले हैं, 90 आवर्स का कंटेंट मिलने वाला है पर सब्जेक्ट। टोटल लगभग 240 से 270 आवर्स का कंटेंट आपको मिलने वाला है, जिसमें बच्चों पूरा सिलेबस रिवीजन भी है, की कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कराया गया है, प्लस आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं सीपीपी के थ्रू कराए गए हैं। घर के लिए जो आपको मटेरियल मिलता है वो डीपीपी मिलता है, लेकिन अगर आप किसी और कोचिंग में हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि ओनली सीपीपी पे ही फोकस करें, डीपीपी का समय आपको नहीं लग पाएगा। उसके अलावा बच्चों ये जो पर्टिकुलर कोर्स है आरबीसी, जिसमें आपको कौन पढ़ाने वाला है, because faculty सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो बच्चों यहाँ पे जो फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है वो बहुत ही अमेजिंग टीम है आईआईटीएंस की and most experienced faculty of Kota. अब आपको स्क्रीन पे उनके प्रोफाइल्स भी दिखने वाले हैं कि बहुत ही अमेजिंग फैकल्टी बच्चों आपको आरबीसी कोर्स में पढ़ाने वाली, बहुत अमेजिंग टीम आपको पढ़ाने वाली है।
अब बच्चों ये जो पर्टिकुलर कंटेंट है इसमें जो लेक्चर्स आपको मिलने वाले हैं वो कैसे मिलने वाले हैं। सबसे पहले इसमें आपको मिलेगा कोटा क्लासरूम का प्रीमियम कंटेंट जो आपको कहीं पे नहीं मिलने वाला। और कोटा क्लासरूम में आपको बहुत अमेजिंग फील आएगी लेक्चर्स में। अलॉन्ग विद that आपको बच्चों डिजिटल बोर्ड के बुल्सआई प्रॉब्लम सॉल्विंग लेक्चर्स भी मिलेंगे। डिजिटल बोर्ड के प्रॉब्लम सॉल्विंग लेक्चर्स बच्चों इसके अंदर क्या होगा, मिक्स्ड चैप्टर्स के क्वेश्चंस कराए जाएंगे जिससे आपका प्रैक्टिस जो है वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगा। तो ये जो लेक्चर्स हैं इनके बेसिस पे जो रीसेंट ट्रेंड है वो आपको पता लगेगा कि रीसेंट jee main के, तो ये जो डिजिटल बोर्ड के प्रॉब्लम सॉल्विंग है इसके अंदर बच्चों जो पीवाईक्यूज हैं वो भी इंक्लूडेड है और कुछ नए अच्छे क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड है। तो आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच को हेल्प करने के लिए ये बुल्सआई प्रॉब्लम सॉल्विंग बहुत हेल्पफुल रहेगी। अब बच्चों यहाँ पे आपको अगली चीज क्या करनी है, यहाँ पे आपको अपना जो पर्सनल मेंटर आपको असाइन होगा, अब इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। आरबीसी में in the star subscription we are launching a new thing which is known as Bullseye mentorship program. And बच्चों ये जो बुल्सआई मेंटरशिप प्रोग्राम है इसमें हर बच्चे को एक पर्सनल मेंटर मिलेगा और ये जो पर्सनल मेंटोर मिलेगा बच्चों ये क्या करेगा, ये आपका पर्सनलाइज प्लान बनाएगा। पर्सनलाइज प्लान के अलावा आपको स्वोट एनालिसिस करेगा, यानी आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को डिफाइन कराएगा और डिफाइन कराने के बाद आपको वीकली टास्क देगा, आपको मोटिवेट भी करेगा और इस पूरी जर्नी में यानी पूरा jee main तक आपको हेल्प करेगा, आपकी सक्सेस को एश्योर करेगा। क्योंकि हर बच्चे के लिए कई बार प्लानिंग की अलग-अलग रिक्वायरमेंट होती है। ध्यान रखिए तीन कैटेगरी के चैप्टर्स थे, स्ट्रॉन्ग थे या हमारे मॉडरेट थे या हमारे वीक चैप्टर्स थे। स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स में तो सिंपली सीपीपी करो, प्रैक्टिस करो, रिवीजन करो, आरबीसी से काम हो जाएगा। अब अगली चीज मैं आपको बताने वाला हूं बच्चों कि यहां पे आपने पर सब्जेक्ट टू आवर्स दे दिए, लेकिन मॉडरेट के अंदर आपको कुछ कंसेप्ट्स में जब वीक हो जाओगे तो वो भी तो कवर करने पड़ेंगे। कैसे कवर करोगे? अगर कोई थ्योरी पार्ट कवर करना है और वीक में तो आपको पूरा ही थ्योरी कवर करना है, तो उसके लिए बच्चों एक बहुत ही अमेजिंग फैसिलिटी आपको आरबीसी में मिलेगी, वो है thousand plus concept videos. Thousand plus concept videos की हेल्प से आप पूरी थ्योरी भी कवर कर सकते हैं, कई चैप्टर्स को आप पहले भी कवर कर सकते हैं, राइट। और कोई स्पेसिफिक मान लो टॉपिक आपको देखना है कि यार मेरे को यार रैंक ऑफ द वर्ड निकालने में दिक्कत आती है, या मुझे पर्टिकुलर ऑर्गेनिक में मेरे को ये एसिड बेस्ड रिएक्शंस में दिक्कत आती है, या आइसोमेरिज्म में ऑप्टिकल में दिक्कत आती है, तो आप खट से आपको डेढ़ डेढ़ घंटे के लेक्चर नहीं देखने पड़ेंगे, आप directly concept videos are the short videos जिसकी हेल्प से आप सिलेबस भी जल्दी कवर कर सकते हो एंड कॉन्सेप्ट भी पिन पॉइंट करके कवर कर सकते हो। अब इसके साथ साथ आपका बच्चों every day live doubt solving session होगा। आ, आप जो ATP star का मटेरियल आपको मिलता है, you can discuss that particular material with the teacher. वैसे तो क्लासरूम में नॉर्मली डिस्कशन होता है काफी कुछ, बट उसके अलावा कुछ बच जाता है तो आप वहां पे ATP star के मटेरियल से यू कैन डिस्कस. उसके अलावा बच्चों आपको अब क्या करना होगा, देखिए मॉक टेस्ट के बिना तो जिंदगी अधूरी है। अब आपको मॉक टेस्ट देने होंगे, तो एवरीडे कोशिश करनी है आपको कि चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट दें। अब ये चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट कहां से मिलेंगे? तो बच्चों आपका जो मॉक टेस्ट का प्रॉब्लम है ये भी हमने सॉल्व कर दिया है। आपको आरबीसी के अंदर एटीपी का जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है दैट इज एओटीएस, जो इंडिया की one of the most relevant and comprehensive test series है, वो आपको इसके अंदर मिलेगी, जिसमें चैप्टर वाइज टेस्ट भी है, पार्ट टेस्ट भी है, फुल लेंथ टेस्ट भी है और ये सारे टेस्ट ऑलरेडी अनलॉक्ड हैं। उसके अलावा एवरी वीक बच्चों आपको मॉक टेस्ट देना है, depending on your syllabus completion कितना आपने कंप्लीट किया है, आप एओटीएस से मॉक टेस्ट जरूर देते रहना and they are like highly highly relevant, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे। तो जैसे कि आपने देखा बच्चों कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर प्लानिंग के अंदर आपको एवरी डे जो टीचिंग मेथडोलॉजी है उसमें रिवीजन एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग कराई जा रही है with the help of CPP. जहां पे आप स्टक हो जा रहे हो बच्चों, आपको कॉन्सेप्ट वीडियोस का एक्सेस देंगे, राइट, और कॉन्सेप्ट वीडियोस की हेल्प से आप उनको कवर करोगे और कुछ चैप्टर्स को पहले से कवर कर लोगे। Along with that live doubt solving रहेगी ताकि आपका कोई भी जो पोर्शन है वो वीक ना रहे, आप कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ अपनी इंप्रूव करोगे, राइट। और उसके अलावा टेस्ट सीरीज का एक्सेस आपको मिलेगा, एओटीएस आपको मिलेगा, with the help of which mock test आपको लगातार करते रहोगे और मॉक टेस्ट से ही आपका रियल कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। तो बच्चों ये है आपका सिक्स आवर्स का प्लान। अब यहां पे अगर मान लीजिए कुछ बच्चे जो हैं वो मान लीजिए ट्वेल्व आवर दे सकते हैं, यानी प्लान बी। तो प्लान बी जो प्योरली आरबीसी पे कर रहे हैं, तो बारह घंटे अगर दोगे तो आपका गेम ही चेंज हो जाएगा बच्चों। इसके अंदर आपको एडिशनली क्या करना है, पहली चीज बाकी सब चीजें तो प्लान ए जैसी ही होगी, लेकिन प्लान ए के अलावा now what you have to do, आपको एडिशनल सिक्स आवर्स मिल गए प्रैक्टिस के लिए। इसके अंदर जो मटेरियल हम इसमें आपको देने वाले हैं, यानी जो डीपीपीज आपको आरबीसी में मिलने वाली है, उनको आपको अटेम्प्ट करना है along with good quality previous year questions. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी उसके अंदर वैसे इंक्लूडेड होते हैं, तो सिर्फ डीपीपी से भी काम चल जाएगा। उसके अलावा बच्चों जो बुल्सआई प्रॉब्लम सॉल्विंग लेक्चर्स आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं, जो नए लेक्चर्स हम लोगों ने बनाए हैं आप सभी के लिए based on the recent trend, recent PYQ और नए क्वेश्चंस इंटरेस्टिंग उसके अंदर इंक्लूडेड है, तो वो आपको करने हैं। तो डेली रूटीन ओवरऑल आपको अंदाजा लग गया कि आपको करना क्या है, कैसे प्रायोरिटाइज करना है, और आरबीसी की हेल्प से क्या होगा कि आपको एक पूरा प्लानिंग मिल गई। अब आपको सारा कंटेंट एक साथ मिल गया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, उसके अलावा बुल्सआई प्रॉब्लम सॉल्विंग लेक्चर्स, उसके अलावा thousand plus concept videos plus AOTS all in one. तो ये जो ऑल इन वन सॉल्यूशन है ये आप सभी को आरबीसी में मिल रहा है। Now you must have understood that why इतने सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो आरबीसी को क्यों प्रेफर करते हैं, क्योंकि ये सारे इतना मल्टी डायमेंशनल कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स जो है वो अवेलेबल कहीं पे भी नहीं है जो आपकी सारी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करता है बच्चों। Now the next thing, the very important thing कि भाई how to enroll in this particular RBC batch, कैसे एनरोल करें। तो बच्चों इसके लिए आप सभी को मैं पहले ही बता देता हूं, सबसे पहली बात कि इसमें एक स्पेशल कोड हम दे रहे हैं for the special fee benefit. ये पहले 200 स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है and the code is RBC 24। ठीक है, ये कोड आपको कहाँ लगाना है, जब फाइनली आप एनरोल जहां पे कर रहे होगे उस पॉइंट पे एक कूपन कोड का ऑप्शन आएगा, from there you can apply the special code RBC 24। And बच्चों आपको लॉग इन करना है, या तो हमारी ऐप पे चले जाइए, एंड्रॉयड ऐप है हमारी, प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, या आप हमारी वेबसाइट पे लॉगिन करिए, then go to the star batch section. Star batch section में बच्चों वहां पे आपको एनरोल करने का ऑप्शन आएगा। टारगेट ईयर अपना jee 2024 रखिएगा। ओके बच्चों, सो बच्चों, hoping that with the help of this strategy and RBC together you will be unstoppable. आप सभी अनस्टॉपेबल हो जाओगे एंड बच्चों आप सभी जो अपना ड्रीम कॉलेज है वो ज़रूर अचीव करके रहोगे। I am with you, ATP Star team is with you. हम मिलके मचाएंगे बच्चों। Start your journey right now, enroll now in the RBC. Love you all.